नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल इट्स इमेजिनरी में। आज हम birsa munda जी के बारे में कुछ बातें जानेंगे। birsa munda एक जनजातीय लीडर थे जिनका जन्म रांची में हुआ था। उनका जन्म 15 नवंबर 1875 को हुआ था। वो munda janjaati से संबंध रखते थे और महज 25 वर्ष की आयु में ही वे अपने अधिकारों के लिए लड़ते लड़ते देश के लिए कुर्बान हो गए थे। उन्होंने जनजातीय लोगों के साथ मिलकर अंग्रेजों के खिलाफ मोर्चा छेड़ा और अंग्रेजों को जनजातीय लोगों की ज़मीनों को बचाने हेतु कानून बनाने के लिए मजबूर किया। झारखंड राज्य उनके जन्म दिवस के दिन सन 2000 में बनाया गया था, जो बिहार राज्य से अलग हुआ था। उनको धरती आबा भी कहा जाता था, जिसका अर्थ होता है धरती का पिता। अंग्रेजों द्वारा लोगों को जबरदस्ती ईसाई धर्म में बदला जा रहा था, जिसको देखते हुए उन्होंने बिरसेत नामक संप्रदाय की शुरुआत की थी। उन्होंने मुंडा लोगों से शराब ना पीने, अपने गांवों को साफ रखने, जादू टोने और अंधविश्वास जैसी चीज़ों को त्यागने की अपील की थी। 1899 और 1900 के आसपास birsa munda की अगुवाई में एक आंदोलन शुरू हुआ जिसका नाम था उलगुलान। और इस आंदोलन को शुरू करने के जो मुख्य तीन कारण थे वो ये थे कि जो अंग्रेज़ थे उनकी जो लैंड पॉलिसीज थी वो उनके ट्रेडिशनल लैंड सिस्टम को ख़त्म कर रही थी। हिंदू जमींदार उनकी ज़मीनें हथिया रहे थे, जो इसका दूसरा कारण था। और जो तीसरा कारण था, ईसाई धर्म प्रचारक उनके अपने कल्चर को जो है डिस्ट्रॉय कर रहे थे। दोस्तों, इस आंदोलन का मकसद अंग्रेजों को खदेड़कर मुंडा राज स्थापित करना था। मुंडा लोगों ने पारंपरिक प्रतीक चिन्हों और भाषा का प्रयोग करते हुए लोगों को प्रोत्साहित किया कि आप अंग्रेजों के खिलाफ एकजुट होकर युद्ध करिए। उन्होंने पुलिस स्टेशनों, गिरजाघरों पर हमला किया और जो जमींदार थे उनकी जमीनों को हथियाना शुरू कर दिया। 3 मार्च 1900 को वे गिरफ्तार किए गए और बाद में 9 जून 1900 को हैजे से उनकी मृत्यु जेल के अंदर हो गई। दोस्तों, ये जो आंदोलन था, इस आंदोलन ने जनजातीय लोगों में उनके अधिकारों के खिलाफ एक चिंगारी भर दी। उसके बाद अंग्रेजों को मजबूरन होकर जो जनजातीय लोग थे उनके लिए, उनके हितों के बचाने के लिए लैंड लॉज बनाने पड़े। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।